दोस्तों यदि आप इस टाइम में एक एरटेल का सीम कार्ड लेना चाहते हैं तो मैं आपको पूरी जनकरी बताता हूं क्या क्या होता है कितना पैसा लगता है इस टाइम आपको एरटेल सीम कार्ड लेने में इससे पहले एक लाइक जुरू कर दिजेगा और चैनल पर नहीं तो एक सस्क्राइब भी कर दिजेगा हम बात करते हैं एरटेल के निव सीम कार्ड के बारे में तो यदि आप कीपएड फोन यानी बटन वाले फोन के लिए एक सीम कार्ड लेना चाहते हैं तो कौन सा प्लान मिलेगा कितना पैसा लगेगा और कितना पैसा लगेगा पूरी जनकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगे तो बात करते हैं एरटेल का कीपएड फोन के लिए सबसे सस्ता प्लान दोस्तों मैं आपको बदा दूं कि एरटेल का सीम कार्ड या दिया आपको लेना है तो दुकान वाले के पास आपको जाना पड़ेगा जाने के बाद वह दोस्तों प्राइस इसका बहुत ही सस्ता है आपको 180 रुपे तक आसानी से मिल जाएगा कुछ लोग आपको 1500 रुपे तक दे सकते हैं लेकिन 180 से ऊपर मुश्किल आपको नहीं मिल पाएगा लेकिन बात आती है कौन सा रिचार्ज मिलेगा तो इसमें आपको एक महीने फ्री करकर मिलेगा रिचार्ज दोस्तों एस वक्त आफर चल रहा है एक महीने फ्री मिलेगा एक महीने इंडराइड में चलाना है तब यह आफर आपके लिए बेटर पड़ेगा क्योंकि 180-200 रुपे में आपको डाटा भी मिल रहा है फ्री कॉल भी मिल रहा है तो दोनों के लिए बेटर है यदि आप जादे 24 करते हैं तो कुछ लोग आपको 200 नियान वेगा रिचार्ज करकर दें चाहिए तो उसमें आपको पूरा 300 रुपे देना पड़ सकता है कि 265 में आप पर चलता है अब पाता थी सिम कार्ड ओपेन करेगा और केवल पांच मिनिट में पांच मिनिट में सीम कार्ड आपका ओपेन हो जाएगा पांच से साथ मिनिट में वह वेरिफाई भी कर देगा आपको बैठे रहना है उसके बाद वेरिफाई करने के बाद उसने 1st F1 रिचार्ज कर देगा जिससे आप असाने से अपना फोन में सिम कार्ड लगा कर यूज कर सकते हैं उसके बाद अगले महीने आपको रिचार्ज कराना पड़ेगा जो आप कोई भी रिचार्ज आफर क के ताथ अपना करा सकते हैं ऐसा वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब जरूर करिएगा